Welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको क्लास नाइन्थ के लिए उर्दू का सबक नंबर बारह पढ़ाऊँगी। एग्ज़ाम से मुतालिक पूरे ही चैप्टर की 100 परसेंट तैयारी करवाऊँगी, थोड़ा भी टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। syllabus और कोर्स के अकॉर्डिंग ही पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से समझाऊँगी, तो बिना टाइम वेस्ट किए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबक नंबर बारह का नाम है Red Cross Society. तो ये जो चैप्टर है एन की तरफ से एक मजमून के तौर पर आपको पढ़ाया जा रहा है ताकि सभी बच्चे Red Cross Society के बारे में जान सकें। बच्चों, ये जो सोसाइटी है एक आलमी यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर एक तंजीम है और इसका काम है जंग से मुतासिर लोगों और कुदरती आफत से मुतासिर लोगों की खिदमत खल्क करना, फ्री में मदद करना। तो पहले मैं आपको ये पूरा सबक पढ़कर बता देती हूँ ताकि एग्ज़ाम से मुतालिक आपका हर डाउट अच्छे से क्लियर हो सके। जोड़ का लाल निशान आपने अक्सर देखा होगा, जैसे कि बच्चों ये वाला निशान आपने देखा होगा, लाल निशान। क्या आपने कभी गौर किया है ये निशान किस तरह डॉक्टरों के लिए मखसूस यानी कि तय किया गया है? ये भी जानना मुनासिब होगा कि किस तरह किसी एक शख्स के जहन में खिदमत खल्क का जज्बा इदारे की शक्ल में बदल जाता है। खिदमत खल्क किसे कहते हैं? बिना किसी पैसों के मुफाद के लोगों की मदद करना अल्लाह की राह में, और बढ़ते बढ़ते दुनिया के हर गोशे में फैल जाता है। यहाँ पर क्या कहा गया है कि ये भी जानना मुनासिब होगा कि किस तरह एक शख्स के जहन में खिदमत खल्क की बात आती है और इसके जज्बे को इस और इस खिदमत खल्क के जज्बे को वो एक इदारे की शक्ल में बदल देता है, किस तरीके से होता है और बढ़ते बढ़ते ये इदारा दुनिया के हर गोशे में फैल जाता है। आज Red Cross Society सिर्फ इलाज का इदारा नहीं है बल्कि इंसानी हमदर्दी और ख़िदमत का सबसे बड़ा अवामी मोर्चा भी है। आइए इस सोसाइटी और इसके कायम करने यानी कि इस सोसाइटी को बनाने वाले के बारे में कुछ मालूमात हासिल करें, बाज़ मालूमात हासिल करें। सौ साल पहले की बात है, इटली के एक छोटे शहर सल्फरनियो पर ऑस्ट्रेलिया की ताकतवर फ़ौज का कब्ज़ा था। याद रखोगे कि सौ साल पहले की बात है कि इटली का एक छोटा शहर था जिसका नाम सल्फरनियो था, उस पर ऑस्ट्रेलिया की ताकतवर फ़ौज का कब्ज़ा था। फिर फ्रांस ने अपने दोस्त ममालिक की मदद से ऑस्ट्रिया की फ़ौज के ऊपर हमला कर दिया। बड़ी खूज़ेर लड़ाई हुई, खूंखार लड़ाई हुई। सिर्फ पंद्रह घंटे की लड़ाई के नतीजे में दोनों तरफ के चालीस हज़ार सिपाही ज़ख्मी हो चुके थे। पूरा मैदान जंग लाशों और ज़ख्मियों से अटा पड़ा था। लड़ाई बंद होने के बाद बज़ाहिर कोई आसार नज़र न आते थे, लेकिन बारिश और हवा का एक तूफ़ान आया और इस रहमत खुदाबंदी ने फ़रीक़ैन को जंग बंद करने के लिए मजबूर कर दिया, यानी कि दोनों ही लोगों को। उन्हीं दिनों सल्फेरनियो में फ्रांस के किसी बैंक का एक अहदेदार जैन हेनरी डोनान भी मौजूद था, यानी कि जिस टाइम पर ये जंग हो रही थी, उन्हीं दिनों फ्रांस का एक बैंक का अहदेदार था, जिसका नाम जैन हेनरी डोनान भी मौजूद था। वो शहनशाह वो फ्रांस के शहनशाह नेपोलियन से मिलने के लिए ख़ास तौर पर सेल्फरनियो गया था। डोनान को अल, अपने अलजाज़ायर में, अपने जज़ीरों में, अपने कैंपों में पानी का माकूल बंदोबस्त करना था और इसी वजह से वे नेपोलियन से मिलकर ख़ास सहूलियतें हासिल करना चाहता था ताकि उसके जज़ायर में पानी की सहूलियत पैदा हो सके। लेकिन डोनान ने जब जंग की तबाहकारियों को देखा तो वे अपना काम भूल बैठा। हज़ार सिपाहियों को खाक व खून में तड़पता हुआ देखकर उसका दिल रो पड़ा डोनान का। ज़मीन आब पाशी यहाँ तक कि बैंक अब उसे कोई भी चीज़ याद न रही थी, अपना हर काम भूल गया था इन ज़ख्मी लोगों को देखकर हेनरी डोनान। अब उसके सामने यही मकसद था कि वे किस तरह इन तड़पते हुए ज़ख्मी सिपाहियों की मदद करे और इन्हें मौत से बचा ले। इसी मकसद के लिए वह फ़ौरन सल्फिरनियों की सिमत रवाना हो गया। वहाँ उसके करीब के गाँव के लोगों से मिला। उन्हें इंसानियत भाईचारे का वास्ता देकर इस बात पर राज़ी किया कि ज़ख्मी सिपाहियों की खबरगिरी करने में वे उसका हाथ बिठाएँ या हाथ बटाएँ, यानी कि ज़ख्मी सिपाहियों की मरहम पट्टी करने में उसके साथ चलें, उसकी मदद करें और ये कहा कि हम सब भाई भाई हैं। डोनान के इस नारे ने आखिरकार लोगों के दिलों में मोहब्बत का जज्बा पैदा कर दिया। तीन सौ अफराद इकट्ठा हो गए। बहुत सी ख़वातीन ने भी उनका साथ दिया। मैदान जंग में हज़ारों ज़ख्मी सिपाही भूख, प्यास और दर्द की तकलीफ़ से कराह कर नीम मुर्दा यानी कि अधमरे पड़े थे। डोनान के गिरोह ने ज़ख्मियों की मरहम पट्टी की और इब्तिदाई तबी इमदाद उन्हें पहुँचाई। ज़ख्मी सिपाहियों को उठाकर करीब के देहातों में ले जाया गया, जहां उनका बाकायदगी से ढंग से इलाज किया गया। लड़ाई ख़त्म हो गई, लेकिन डोनान की बेचैनी अभी भी कायम रही। उसने जेनेवा में दोबारा अपने कारोबार में दिलचस्पी लेने की कोशिश की, लेकिन ज़ख्मी सिपाहियों का दुख और तकलीफ़ वो अभी भी ना भूल सका। अब वो एक ऐसी बाकायदा तंजीम का ख्वाब देखने लगा जो आलमी यानी कि इंटरनेशनल पैमाने पर ज़ख्मी सिपाहियों की मदद कर सकें। 1861 में उसने सेल्फरनियों की याद में नामी एक किताबचा एक किताब लिखी और इसकी हज़ार कॉपियाँ छपवा कर यूरोप में तकसीम की।
इस किताबचे ने यूरोप में एक तहलका मचा दिया। जंग के भयानक नताइज को पढ़कर बाशऊर तबके के लोग चौंक पड़े और सभी ने ऐसी सोसाइटी की ज़रूरत महसूस की जो ज़ख्मी सिपाहियों की मदद के लिए मुनज़्ज़म तरीके से काम कर सके, उनकी मदद कर सके। ज़ख्मी सिपाहियों की डोनान ने अपने साथियों की मदद से एक कमेटी बनाई। इस कमेटी ने जेनेवा में एक कॉन्फ्रेंस बुलाई। डोनान ने इसकी कामयाबी के लिए अथक कोशिशें की और वो लोगों से मिलता था, उन्हें कॉन्फ्रेंस में शामिल होने की दावत देता था और अपने मकसद में कामयाबी हासिल करने के लिए लोगों से मदद मांगता था। उसने हज़ार ख़तूत दुनिया भर के अंदर भेजे। इसकी मुखालफत भी हुई, लेकिन वे अपनी धुन का पक्का था। आखिरकार अक्टूबर 1863 में कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें सत्रह मुल्कों के नुमाइंदों ने शिरकत की। जलसे में सोसाइटी का मकसद मकसद पर गौर किया गया। इसके बाद जेनेवा की दूसरी मीटिंग में एक तजवीज़, एक आइडिया रखा गया कि सॉरी, उस तजवीज़ को, उस आइडिया को मंजूर कर लिया गया। एक आलमी कानून बनाया गया। आज तक इस कानून की पाबंदी होती है। इस तरह Red Cross Society वजूद में आई। 1864 में Red Cross और इसके अफराद को इसी निशान से पहचाना जाने लगा है। 1864 से Red Cross Society इस तरह अपने मकसद में कामयाब हुई और इसकी तरक्की होती गई, लेकिन इसकी कामयाबी के पीछे हेनरी डोनान की कुर्बानी का बहुत बड़ा हाथ है। Red Cross Society की वजह से वो अपने कारोबार पर तवज्जो न दे सका, उसका कारोबार तबाह हो गया। सबसे तकलीफ़ देह बात तो ये हुई कि Red Cross Society ने उसे कुछ अरसे के लिए नज़रअंदाज कर दिया और डोनान किसी नामालूम जगह पर चला गया। पंद्रह साल बाद सोसाइटी का सालाना इजलास रोम में हुआ। इजलास जारी था कि सदर को किसी स्कूल के एक मुअल्लिम का ख़त हासिल हुआ, जिसमें डोनान का पता दर्ज था। सोसाइटी के अफराद ने महसूस किया कि डोनान को काबिल इज़्ज़त जगह देनी चाहिए। उसे नोबल प्राइज़ दिया गया, लेकिन पंद्रह साल के इस अरसे में उसकी सेहत काफ़ी गिर चुकी थी, दोबारा सेहतयाब न हो सका। आखिरकार 1910 में उसका इंतकाल हो गया। Red Cross Society इंसानियत की खिदमात में आज भी इसी तरह से काम कर रही है। ये सोसाइटी दुनिया के हर मुल्क में कायम है। कहीं सैलाब आ जाए, कुदरती आफात में इंसानी ज़िंदगी का नुकसान हो जाए या कत्ल व खून के वाक़यात हों, हर जगह Red Cross Society की शाखें इंसानी खिदमत का आला तरीन नमूना पेश करती हैं और लोगों की खिदमत ख़ल्क़ करती हैं। अब बच्चों, इस चैप्टर के अल्फाज मायने हैं जो कि एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। मखसूस का मतलब है ख़ास। खू ज़ेर, खू रेज़, खू रेज़, खून बहाने वाला।
आटा पड़ना यानी कि भरा होना, अटा पड़ना यानी कि भरा होना। माकूल, मुनासिब, रहमत खुदाबंदी यानी कि खुदा की रहमत। तबाहकारी यानी कि तबाही, खाको खून यानी कि मिट्टी और खून, आबपाशी यानी कि सिंचाई, वास्ता देना, दुहाई देना, खबरगिरी यानी कि देख रेख, नीम मुर्दा यानी कि अधमरा। इब्तिदाई तबी इमदाद का मतलब होता है फ़र्स्ट एड, किताबचा यानी कि मुख्तसर किताब। नताइज कहते हैं नतीजे की जमा, बाशऊर यानी कि अकल वाला, तंजीम कहते हैं किसी इदारे को या सोसाइटी को, मुनज़्ज़िम यानी कि सिलसिलेवार तरीके से, मकासद यानी कि मकसद की जमा, मुअल्लिम यानी कि उत्साह उत्साह उस्ताद, तबाहकुन यानी कि तबाह करने वाला, मौसूल होना यानी कि मिलना, सेहतयाब यानी कि बीमारी से अच्छा होना। आफत कहते हैं आफत की जमा यानी कि मुसीबत को। अब बच्चों इस चैप्टर का सबक का khulasa है, क्योंकि किसी भी सबक का khulasa एग्ज़ाम में लिखने के लिए ज़रूर आएगा। तो इस सबक का khulasa आप किस तरीके से लिखोगे, पढ़कर बता देती हूँ। जोड़ कर लाल निशान Red Cross Society की अलामत बन गया। Red Cross Society एक ऐसी आलमी तंजीम है जो तमाम दुनिया में खिदमत खल्क में मसरूफ़ है। फ़्रांस ने अपने दोस्त ममालिक की मदद से ऑस्ट्रिया पर हमला किया था। ये लड़ाई सिर्फ चंद घंटे चली थी, लेकिन इसमें चालीस हज़ार सिपाही मारे गए। इन दिनों सेल्फरनियो में फ़्रांस के किसी बैंक का एक ओहदेदार था जिसका नाम हेनरी डोनान था, वो भी मौजूद था। वो यहाँ के शहंशाह नेपोलियन से मिलने सेल्फरनियो गया था। डोनान को अलजायर में, अपने अलजायर में पानी में, अपने कैंपों में पानी का माकूल इंतज़ाम करना था, जिसके लिए वे नेपोलियन से मिलकर ख़ास सहूलियतें हासिल करना चाहता था। लेकिन डोनान ने जंग की जब तबाहकारियाँ देखी तो अपना काम भूल बैठा। ज़ख्मी लोगों की मदद के लिए वो फ़ौरन सल्फरनियो रवाना हुआ और उसने मकामी लोगों से मुलाकात की और इंसानियत और भाईचारे का वास्ता देकर इस बात पर राज़ी कर लिया कि जंग से मुतासिर लोगों की मदद की जाए। मैदान जंग में जो ज़ख्मी सिपाही थे, डोनान और उसके साथियों ने उनकी मरहम पट्टी की और उन्हें इब्तिदाई इमदाद दी। 1861 में डोनान में एक किताबचा लिखा डोनान ने सेल्फरनियो की याद में और इसकी हज़ार कॉपियाँ पूरे यूरोप में मुफ्त में तकसीम की, जिससे पूरे यूरोप में तहलका मच गया। डोनान ने 1863 में जेनेवा में एक कॉन्फ्रेंस बुलाई और इसमें सत्रह मुल्कों के नुमाइंदों ने हिस्सा लिया। इस तरह ये आलमी सोसाइटी वजूद में आई और आज भी ये सोसाइटी सारी दुनिया में खिदमत खल्क अंजाम दे रही है।
अब बच्चों, इस चैप्टर के टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर हैं। टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर पढ़कर बताने से पहले एक छोटी सी बात बताना चाहती हूँ कि जिन बच्चों को स्टेशनरी के ख़ास ख़ास प्रोडक्ट ख़रीदने का शौक़ है, जैसे कि ऑटोमेटिक शॉर्पनर, नीडेबल इरेज़र और भी अलग अलग तरह की बहुत अच्छी अच्छी स्टेशनरी की क्यूट क्यूट आइटम्स, तो ये सभी चीज़ें आपको ऑनलाइन मिल जाएंगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्योंकि ऑफलाइन ये चीज़ें आपको आसानी से नहीं मिलेंगी और अगर मिलेंगी भी तो बहुत ज़्यादा कीमत पर मिलेंगी। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं अपने दोस्तों के लिए या टीचर्स के लिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर ख़रीद सकते हो। इसके अलावा बच्चों, एक बेबी सेफ्टी बेल्ट आती है, जैसे कि आप किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में कहीं जाते हैं, साथ में आपके छोटे भाई बहन होते हैं, तो आप इस बेल्ट को अपने और अपने भाई बहनों के हाथों में बांध सकते हो ताकि आप भीड़ भाड़ में एक दूसरे से आगे पीछे ना हो। तो ये जो बेल्ट है बच्चों, आपको ऑफलाइन कहीं पर भी नहीं मिलेगी। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से जाकर ख़रीद सकते हो। अब है टेक्स्ट बुक के सवाल जवाब। सवाल नंबर एक, हेनरी डोनान नेपोलियन से किस मकसद से मिलने गया था? तो हेनरी डोनान नेपोलियन से मिलकर पानी के माकूल इंतज़ाम के लिए ख़ास सहूलियतें हासिल करना चाहता था। अगला सवाल है, डोनान को Red Cross Society कायम करने का ख़याल पैदा क्यों हुआ? जवाब होगा, डोनान ने जब ऑस्ट्रिया और फ्रांस के दरमियान हुई जंग की तबाहकारियाँ देखी तो उसे Red Cross Society कायम करने का ख़याल आया। अगला सवाल है, Red Cross Society का मकसद क्या है? तो Red Cross Society के मकसद है जंग की तबाहकारियाँ या कुदरती आफत के नुकसानात नुकसानात में हर जगह ज़ख्मियों की मदद करना। अगला सवाल है, डोनान को कौन सा इनाम दिया गया और क्यों? तो डोनान को नोबल प्राइज़ बराए अमन आलम दिया गया था, अमन अमनो आलम की वजह से दिया गया था। grammar से रिलेटेड हैं। नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों का जुमलों में इस्तेमाल। आबपाशी, जुमला होगा खेतों की नहरों के पानी से आबपाशी की जाती है। नीम मुर्दा, वो मैदान जंग में नीम मुर्दा हालत में मिला। खबरगिरी, हमें अपने करीबों की खबरगिरी रखनी चाहिए। मुअल्लिम, माँ बच्चे की पहली मुअल्लिम होती है। आफत, हमें आफत से घबराना नहीं चाहिए। अब है बच्चों grammar से रिलेटेड क्वेश्चन इस चैप्टर के। वाहिद जमा, सॉरी बच्चों, यहाँ पर आपको उल्टा करना है, जमा दी गई है, जमा को वाहिद में कन्वर्ट करना है। तो मालूमात का वाहिद मालूम, मुमालिक का वाहिद मुल्क, नताइज का वाहिद नतीजा, अफराद, अफराद का वाहिद फ़र्द, मकासद का वाहिद मकसद, नुकसानात का वाहिद नुकसान, ख़तूत का वाहिद ख़त, ख़िदमात का वाहिद ख़िदमत, आफत का वाहिद होता है आफत।
अब है इस चैप्टर के मुतज़ाद अल्फाज। दुख, सुख, ज़िंदगी, मौत, जंग, अमन, मुर्दा, ज़िंदा, खुशी का गम। अगला सवाल है, आखिरी सवाल। अपने इलाके में मौजूद Red Cross Society के दफ्तर में जाकर इसके इंतज़ामात की तफसील जानिए और इसे मज़मून की शक्ल में लिखिए। तो लिखोगे कि Red Cross Society का मकसद ही ये है कि ख़िदमत ख़ल्क़ की जाए। ये सोसाइटी जंग के दौरान ही फ़आल नहीं रहती है, बल्कि जंग के बाद भी काम करती है। जंग के दौरान ज़ख्मियों की तीमारदारी करना, उन्हें तबी तिबी इमदाद देना, जंगली, जंगी कैदियों और तबादले के सिलसिले में पेशकदमी करना इसका ख़ास मकसद होता है। अमन आलम के लिए ये सोसाइटी हरदम कोशां रहती है। कुदरती आफत से मुतासर इलाकों में भी इसके रज़ाकार ख़िदमत ख़ल्क़ करते हुए नज़र आते हैं। ये सोसाइटी मकामी सतह पर और आलमी सतह पर ख़िदमत ख़ल्क़ में मसरूफ़ रहती है। दुनिया के बेशतर यानी कि ज़्यादातर ममालिक में Red Cross Society मौजूद है। ये एक इस ये एक ऐसी आलमी सोसाइटी है जो बग़ैर किसी गर्ज़ के ख़िदमत ख़ल्क़ के अंदर मसरूफ़ है और लोगों की खिदमत कर रही है मुसीबत के वक्त।